नमस्कार दोस्तों, मैं CA Sachin. बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कई सारे लोग कह रहे थे कि सर प्रोप्राइटरशिप को कन्वर्ट करना होगा Private Limited Company में तो कैसे किया जाए। सब बताऊंगा जो मैं लिख रहा हूँ। प्रोसेस क्या है, टाइम कितना लगेगा, कॉस्ट कितनी लगेगी, जी एस टी रजिस्ट्रेशन का क्या होगा, इनपुट का क्या होगा, पैन नंबर का क्या होगा और इनकम टैक्स I D वगैरह क्या होगा। तो वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा और अच्छी लगे तो उसको शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। अब मैं रेगुलर वीडियो डालने वाला हूँ, थोड़ा बिजी था डाल नहीं पाया, अब रेगुलर डालूंगा। अब दोस्तों सबसे पहले आपने क्या करना है, बिल्कुल प्रैक्टिकल पे आऊँगा। करना क्या है, आपकी जो ProprietorshipFirm है उसकी एक डेट फिक्स कर लीजिए क्लोजिंग की। मान लीजिए अभी आपको कन्वर्ट करना है तो उसकी डेट इकतीस दिसंबर रख लीजिए कि हाँ भाई इकतीस दिसंबर बाईस को मैं फर्म को क्लोज कर रहा हूँ। उसकी बना लीजिए एक बैलेंस शीट फाइनल, कुछ नहीं होगा, सब कुछ प्रॉपर जाएगी, वही इनकम टैक्स में अपलोड भी होगी। इकतीस दिसंबर की बैलेंस शीट फाइनल होनी चाहिए। जितनी भी उसकी असेट्स और लायबिलिटी हैं वो ट्रांसफर होती हैं Private Limited Company में। अब Expert CA Sachin की मान लेता हूँ, एक ProprietorshipFirm है, मैंने उसको इकतीस दिसंबर को क्लोज कर लिया। अब मैं क्या करूँगा, एक पैरेलल साथ में बैलेंस शीट तो बन रही है मेरी, मैं एक Private Limited Company बनाऊंगा, उसके ऑब्जेक्ट में लिखूंगा to take over the business या all assets and liability of expert C Sachin proprietorship firm की। ऑब्जेक्ट क्लोज में लिखा जाएगा, वो कंपनी जब बन रही होती है, फ्रेश कंपनी में ये नहीं लिखा जाता, लेकिन जब टेक ओवर होता है तो लिखा जाता है। दोनों काम अलग चल रहे हैं। अब मैंने लिख दिया मेरी कंपनी बन गई, उस कंपनी में शेयर कैपिटल कितनी रखनी ये भी देखना है। जो भी कैपिटल बैलेंस खड़ा हुआ है मेरी फर्म के अंदर, ProprietorshipFirm में असेट्स होगी, नीचे लायबिलिटी हो गई, ऊपर आ गई मेरी कैपिटल। उस कैपिटल के अगेंस्ट मैं शेयर इश्यू कर दूंगा। एग्जाम्पल सत्तर हजार की मेरी कैपिटल खड़ी है, मैं डिवाइड बाय कर दूंगा उसे दस, तो मेरा आ गया सात हजार शेयर। आराम से देख लीजिए, सात हजार शेयर्स मैं इशू करूंगा अपने आप को, प्लस मैं और शेयर भी इशू कर सकता हूं किसी और को पैसे के अगेंस्ट, क्योंकि दो शेयर तो चाहिए चाहिए मेरे को। अब मैंने बैलेंस शीट बना ली, मैंने Private Limited Company बना ली, मेरी Private Limited Company बनके तैयार हो गई, मेरे पास इनकॉर्पोरेशन का सर्टिफिकेट आ गया, मेरा पैन नंबर आ गया, मेरा टैन नंबर आ गया। अब क्या करना है, बड़ा इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल, बहुत ही मुश्किल है दोस्तों, ये आसान डिसीजन नहीं है। लोग सोचते हैं कन्वर्ट कर लूँ, बताऊंगा अभी क्यों कह रहा हूँ। एक आपको Private Limited Company की बैलेंस शीट भी बनानी पड़ेगी, जैसे फर्म की बनी है। जैसे बैलेंस शीट इकतीस दिसंबर की बनी ना, सेम उठकर आ जाएगी Private Limited Company में, दोनों में सेम दिखाई देगा। बस ProprietorshipFirm में यहाँ पे कैपिटल लिखा था, Private Limited Company के अंदर क्या लिखा होगा, शेयर कैपिटल, क्योंकि वो कन्वर्ट हो गई है शेयर कैपिटल में। अब आपको नया बैंक खोलना पड़ेगा कंपनी का, जी एस टी नंबर नया लेना पड़ेगा, पैन नंबर टैन नंबर नया आया है, रेंट एग्रीमेंट नया बनेगा, लाइसेंस सारे नए लेने पड़ेंगे, सी सी कोई चल रही है वो कन्वर्ट करनी पड़ेगी private limited company में, लोन भी कन्वर्ट करना पड़ेगा। अगर कोई प्रॉपर्टी है ProprietorshipFirm में पड़ी हुई है तो वो भी कन्वर्ट हो जाएगी, लेकिन उसका म्यूटेशन होगा Private Limited Company में और स्टैम्प ड्यूटी पे करनी पड़ेगी। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। लोग सोचते हैं यार कि ऐसी हो जाएगी, बस यहाँ से उठा के यहाँ पे एंट्री मारनी है, एंट्री नहीं मारनी है, लीगल वे में ट्रांसफर करनी है। इसलिए कभी भी सोचो इस बारे में और करने वाले हो चाहे किसी भी करा रहे हो, एक बार प्रॉपर कंसल्टेंट से इसकी प्रॉपर एडवाइस ले लेना, क्या इसका क्या इंप्लीकेशन आएगा, कितना टाइम लग जाएगा, इतना आसान नहीं है। सेम अकाउंटिंग होती है जैसे फर्म में होगी वैसे Private Limited Company में अकाउंटिंग होगी। I T C चाहिए मेरे को, I T C zero two file करूंगा, Expert CA Sachin में दस लाख का इनपुट पड़ा हुआ है, I T C zero two online file कर दूंगा और जो कंपनी है उसमें एक्सेप्ट कर लूँगा। अप्रूवल लेनी है, कागज़ कार्रवाई होती है, CA का सर्टिफिकेट लगता है। इस तरीके से आपके पास इनपुट भी ट्रांसफ़र हो गया, उसकी इनकम टैक्स की आईडी नहीं बनेगी। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, सब कुछ बताऊंगा आज मैं। जो आपका पुराना है जी एस टी वो बंद करना पड़ेगा, बैंक अकाउंट बंद करना पड़ेगा फर्म का, अगर आपका कोई इनकम टैक्स का रिफंड नहीं है तो भैया वो तो बंद हो चुके हैं इकतीस दिसंबर को ही। एक जनवरी को मेरी Private Limited Company चालू हो गई है, अब आप उसमें कोई काम नहीं कर सकते हो। नई इनकम टैक्स की आईडी बता चुका हूँ मैं, बनानी है आपको। और एक साल में दो I T R जाएंगी, यानी कि मेरी इस साल दो I T R जाएंगी, एक तो मेरी जा रही है फर्म की एक अप्रैल से लेके इकतीस दिसंबर तक, और फिर एक जनवरी से इकतीस मार्च की जाएगी Private Limited Company की। अब आपको दोनों में सेम ही है, अरे सेम है भैया, असेट्स कन्वर्ट हो गई है, लेकिन उसमें सेल परचेज तो हुई है ना एक इकतीस दिसंबर तक। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपको कम से कम पचास percent share holding, more than fifty percent share holding अपने पास रखनी पड़ेगी CA Sachin को, मुझे अपने पास, ताकि मेरे पे पाँच साल तक कंटिन्यू मैं अपने शेयर बेच नहीं सकता, वरना इनकम टैक्स लग जाएगा। इस सेक्शन में एग्जम्पशन है। सरकार कह रही है प्रोप्राइटरशिप में सारी असेट्स और लायबिलिटी ले जाओ, उसके अगेंस्ट शेयर ले लो, उस शेयर को मोर देन फिफ्टी परसेंट आपको लेने लेने हैं और पाँच साल तक अपने पास होल्डिंग रखनी, बेचना नहीं है, ताकि आपके पास टैक्स ना लगे। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सबसे बड़ा कि कॉस्टिंग क्या आती है। कॉस्टिंग आती है साढ़े बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये, और उसमें भी डिपेंड करेगा कितना काम कराना है। ये सिर्फ कंपनी बनाने की बात कर रहा हूँ, ये नहीं कि आपकी प्रोप्राइटरशिप की बैलेंस शीट बन जाएगी इकतीस मार्च की, उसमें I T C zero two भी फाइल हो जाएगा, है ना, जी एस टी का रजिस्ट्रेशन भी हो जाएगा। सिर्फ कंपनी बनाने की बात कर रहा हूँ, उसमें एडवाइस भी है। पहले पूरा खाका तैयार करना पड़ता है, दिमाग में उसको लाना पड़ता है कि भैया करना ठीक भी है या नहीं है। और एक इंपॉर्टेंट एडवाइस आपको और देता हूँ मैं दोस्तों, जब कभी भी डिसीजन लें तो कोशिश करिएगा ProprietorshipFirm को बंद कर दीजिए, अगर ज़्यादा काम उसमें नहीं है, ज़्यादा एसेट लायबिलिटी नहीं है, नई कंपनी बना के उसमें काम करिए। क्या है, सब कुछ चेंज हो जाता है, टाइम लगता है और लोगों को समझाने में भी बताना पड़ता है कि भैया प्रोप्राइटरशिप से कन्वर्ट हुआ है, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन कंप्लायंस थोड़ी बढ़ जाती है। और जो मैंने बताया C C I T C zero two ये सब चीज़ ट्रांसफ़र करनी पड़ती हैं। इनकम टैक्स में पूछता है वो कि अचानक असेट लायबिलिटी कैसे आ गई, अचानक वो फर्म बंद कैसे हो गई, तो कई बार दिक्कतें आती है प्रैक्टिकली।
तो एक बार प्रॉपर एडवाइस जरूर लें। फिर भी आप चाहते हैं बनवाना, आप मेरे से इसके लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और फर्स्ट टाइम आ रहे हैं मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं सिर्फ प्रैक्टिकल वीडियो डालता हूँ और मेरे वीडियो पे हमेशा आपको प्रैक्टिकल सोल्यूशन मिलेंगे। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। किसी टॉपिक पे चाहते हैं मैं वीडियो बनाऊं वो भी आप मुझे बताइएगा। और जितना हो सके इसको अपने सर्कल में, व्हाट्सअप पे रिलेटिव्स को शेयर कीजिएगा, क्योंकि लोग शौक शौक में प्रोप्राइटरशिप बना लेते हैं शुरुआत में, कहते हैं बाद में कन्वर्ट करा लेंगे, तो उनको पता चल जाएगा कि कन्वर्ट कराना इतना आसान नहीं है, बच्चों का खेल नहीं है। एक प्रॉपर टीम चाहिए, प्रॉपर टाइम चाहिए और पैसा तो लगता ही है। जल्द मिलूंगा एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।